गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, edushala में आपका स्वागत है। हम लोग lucent ऑब्जेक्टिव की सीरीज कर रहे थे, इसमें बायोलॉजी चल रहा है। ये बायोलॉजी का पार्ट थर्ड है। इससे पहले के वीडियो प्लेलिस्ट में डाले जा चुके हैं, आप देख सकते हैं वहाँ से। तो चलिए चैप्टर नाइन कोशिका विज्ञान से शुरुआत करते हैं। प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक के सर्वप्रथम दिया था? तो यह रॉबर्ट हुक थे। तो सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक के द्वारा दिया गया था? तो ये रॉबर्ट हुक के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट है, कौन सी रचना जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका से विभेदित करती है? तो ये है सेंट्रियोल। तो सेंट्रियोल जो है जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका से विभेदित करती है। नेक्स्ट है, कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? तो ये प्रोटीन संश्लेषण है। तो राइबोसोम की उपस्थिति अनुपस्थिति में प्रोटीन संश्लेषण का कार्य संपादित नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट है, यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कार्य नहीं होगा? तो ये हो, नहीं होगा भोजन का ऑक्सीकरण। तो माइटोकॉन्ड्रिया अगर कार्य करना बंद कर दे तो भोजन का ऑक्सीकरण नहीं होगा। चलिए आगे देखते हैं, कोशिका का ऊर्जा गृह किसको कहा जाता है? तो यह माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। पावर हाउस किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को। निम्न में से कौन सा सबसे बड़ा कोशिकांग है? तो ये प्लास्टिड है जो सबसे बड़ा कोशिकांग है। कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो यह राइबोसोम में होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, पादप कोशिकाओं की सबसे बाहरी आवरण को क्या कहते हैं? तो कोशिका भित्ति कहते हैं। पादप कोशिकाओं की सबसे बाहरी आवरण को कोशिका भित्ति कहते हैं। कोशिका को एक निश्चित रूप प्रदान करता है कोशिका भित्ति। तो कोशिका को एक निश्चित रूप कौन प्रदान करता है? यह कोशिका भित्ति प्रदान करता है। नेक्स्ट पे आते हैं, कोशिका द्रव में उपस्थित महीन शाखित झिल्लीदार और अनियमित नलिकाओं का घना जाल क्या कहलाता है? तो यह अंतःप्रद्रव्यी जालिका कहलाता है। प्रोटीन निर्माण का सक्रिय स्थल कौन सा है? तो यह है राइबोसोम। तो प्रोटीन निर्माण कहाँ होता है? राइबोसोम में। कौन सा कोशिकांग केवल पादप कोशिका में पाया जाता है? तो कोशिका भित्ति, लवक, रिक्तियाँ ये सभी पादप कोशिका में पाए जाते हैं। कोशिकीय श्वसन का सक्रिय स्थल कौन सा है? तो यह है माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट पे आते हैं, अवर्णी लवक मुख्यतः कहाँ पाए जाते हैं? तो यह जड़ों की कोशिकाओं में पाए जाते हैं अवर्णी लवक। नेक्स्ट है, फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग कौन प्रदान करता है? तो ये क्रोमोप्लास्ट प्रदान करता है। फूलों और बीजों को आकर्षक रंग क्रोमोप्लास्ट प्रदान करता है। पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है, ये क्लोरोप्लास्ट प्रदान करता है। ठीक है, पत्तियों में जो हरा रंग होता है वह क्लोरोप्लास्ट द्वारा होता है।
और फूलों और बीजों का जो आकर्षक रंग होता है वो क्रोमोप्लास्ट के द्वारा होता है, तो कंफ्यूज मत होइए। नेक्स्ट पे आते हैं, कोशिका की आत्महत्या की शैली क्या कहलाता है? लाइसोसोम कहलाता है। लाइसोसोम में पाया जाने वाला वह एंजाइम जिनमें जीव द्रव को घुला देने या नष्ट कर देने की क्षमता होती है वो क्या कहलाता है? वो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम कहलाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, अस्सी परसेंट से अधिक कोशिका पाया जाने वाला पदार्थ है तो यह है जल। तो अस्सी परसेंट से अधिक सेल किसमें पाया जाता है? तो ये जल में पाया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंगक मुख्य रूप से पाचक एंजाइमों में संग्रह कार्य की तरह कार्य करती है? तो यह है लाइसोसोम। ठीक है, नेक्स्ट है, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? तो यह कोशिका भित्ति होती है। तो कोशिका भित्ति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है। नेक्स्ट है, गोल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या होता है? स्रावी। ठीक है, गोल्जी काय का प्रमुख कार्य होता है स्रावी। कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? तो ये क्लोरोप्लास्ट को कहा जाता है। निम्न में से कौन सा कार्य चिकने अंतःप्रद्रव्यी जालिका द्वारा संपन्न नहीं होता है? तो यह है प्रोटीन का संश्लेषण, जो इसके द्वारा संपन्न नहीं होता है। अब नेक्स्ट पे आते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की है? तो ये आल्टमैन ने। नेक्स्ट है, अंगक प्रायः जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता है, कौन सा है? ये लवक होता है जो जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता है। लाइसोसोम कार्य करते हैं अंतःकोशिकीय पाचन में। ठीक है, कोशिका भित्ति होती है, यह पारगम्य होती है। तो कोशिका भित्ति कैसी होती है? पारगम्य होती है। नेक्स्ट पे आते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन कहलाता है, यह क्रिस्टी कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? तो जीवाणु में अनुपस्थित होता है। माइटोकॉन्ड्रिया जीवाणु में नहीं पाया जाता है। ओके, जीवद्रव्य शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? यह पुरकिंजे ने किया था। तो जीवद्रव्य शब्द का प्रयोग सबसे पहले पुरकिंजे ने किया था। नेक्स्ट पे आते हैं, जीवद्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह किसका कथन है? यह हक्सले का कथन है कि जीवद्रव्य जीवन का भौतिक आधार है। ओके, नेक्स्ट है, डीएनए के द्विहेलिक्स प्रारूप को पहली बार किसने प्रस्तावित किया था? ये हैं वाटसन और क्रिक। तो इन्होंने डीएनए के द्विहेलिक्स प्रारूप को पहली बार प्रस्तावित किया था वाटसन और क्रिक ने। नेक्स्ट पे आते हैं, न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? तो ये हैं ब्राउन। तो न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? तो ये ब्राउन ने की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती है तो केंद्रक द्वारा नियंत्रित होती है। गुणसूत्र शब्द का शब्द किसने प्रदान किया था? तो ये है वाल्डेयर। वाल्डेयर ने सबसे पहले गुणसूत्र शब्द का प्रदान किया था। अंतःप्रद्रव्यक जालक की खोज किसने की थी? तो यह है पोर्टर। तो पोर्टर ने अंतःद्रव्य जालक की खोज की है। आगे बढ़ते हैं। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किसने की है? तो यह है नॉल और रस्का ने। तो नॉल तथा रस्का ने इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज की थी। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? तो यह जीवाणुओं में। जीवाणुओं में वास्तविक केंद्रक अनुपस्थित होता है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक संख्या में गुणसूत्र किसमें पाए जाते हैं? तो यह है ओफियोग्लोसोस में पाए जाते हैं। तो सर्वाधिक संख्या में गुणसूत्र ओफियोग्लोसस में पाए जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं, कोशिका का जीवित अंश जीव द्रव्य कहलाता है, यह किससे बना होता है? तो यह कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य और कोशिकांग से बना होता है। कोशिकीय व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह हैदराबाद में स्थित है। कोशिकीय व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ है? हैदराबाद में। आगे बढ़ते हैं, सबसे छोटी कोशिका इनमें से कौन है? तो यह है माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका है। ओके, अब एक कोशिका के बारे में कथन सही नहीं है, देख लेते हैं। ये सही नहीं है। डी, सभी देह ऊतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं विद्यमान है, यह गलत है। सही क्वेश्चन देख लेते, सही इसका कोशिका के बारे में जो सत्य है वो देख लेते हैं। कोशिकाओं के आकार तथा माप विशिष्ट कार्य से संबंधित होते हैं। कुछ कोशिकाओं के बदलते आकार होते हैं। प्रत्येक कोशिका में निष्पादन की अपनी क्षमता होती है। तो ये कोशिका के बारे में सही था। निम्न में से आते हैं, निम्न कोशिका अंगकों में कौन सा एक अर्धपारगम्य है? तो यह कोशिका झिल्ली होती है जो अर्धपारगम्य होती है। चलिए आगे देखते हैं, निम्न पोषकों में से कौन सा एक पौधों की कोशिका भित्ति का एक संरचनात्मक घटक है? यह कैल्शियम है। ठीक है, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? तो यह माइटोकॉन्ड्रिया में मिलता है। तो न्यूक्लियस के बाहर डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया में मिलता है। ओके, इसका एक क्वेश्चन है, इसका निम्नलिखित में से किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? तो यह गोल्जी काय है। तो गोल्जी काय कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है। निम्न में से कौन सा वह कोशिकांग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है? तो यह है माइटोकॉन्ड्रिया, जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में पा, नहीं पाया जाता है। तो फिर से सुन लीजिए, कौन सा वह कोशिकांग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है? तो वह है माइटोकॉन्ड्रिया, जो नहीं पाया जाता है। एक इमारत में ईंटें जीवों में कोशिकाओं के समान होती है। तो एक इमारत में ईंट जो होती है कोशिकाओं के समान होती है। तो ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। हम नेक्स्ट चैप्टर पे आते हैं, पारिस्थितिकी। ओके, पारिस्थितिकी शब्द को सर्वप्रथम प्रतिपादित करने का श्रेय किसको जाता है? तो यह रिटर को जाता है। तो पारिस्थितिकी शब्द सबसे पहले रिटर ने प्रतिपादित किया। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। तो यह है जीव और वातावरण। तो पारिस्थितिकी जीव और वातावरण के बीच संबंधों का अध्ययन है। नेक्स्ट है, स्व पारिस्थितिकी का अभिप्राय क्या है? तो इसका है अभिप्राय व्यक्तिगत जीवधारी का पारिस्थितिकी अध्ययन। चलिए आगे देखते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र शब्दावली किसने प्रस्तुत की थी? तो ये टैंसले ने प्रस्तुत की थी। निम्न में से कौन सा एक पारितंत्र शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन है? तो यह है सी। देखते हैं, जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वो रहते हैं, तो इसे पारितंत्र शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन है। पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक कौन से हैं? तो ये हैं जैविक एवं अजैविक। निम्न में से कौन पारितंत्र का अजीवी घटक है? तो इसमें जल, जल है जो पारितंत्र का अजीवी घटक है। नेक्स्ट है, किस पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह के बारे में कौन सी श्रृंखला सही है? तो ये है उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। ये, ये प्रवाह सही है। ऊर्जा का प्रवाह इस रूप में होता है, उत्पादक से उपभोक्ता में और उपभोक्ता से अपघटक में। नेक्स्ट पे आते हैं, खाद्य श्रृंखला बना बनती है किससे? तो यह है उत्पादकों, उपभोक्ताओं एवं अपघटकों से बनती है। नेक्स्ट है, किसी श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता कौन होते हैं? तो ये होते हैं शाकाहारी। आगे बढ़ते हैं, किसी पारितंत्र में उत्पादकों का कार्य क्या होता है? इनका कार्य होता है सौर ऊर्जा को पकड़ना और इससे रासायनिक ऊर्जा में बदलना। तो ये होता है उत्पादकों का कार्य। नेक्स्ट पे आते हैं, पारितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक या मुख्य स्रोत होता है, तो यह सूर्य का प्रकाश होता है। किसी पारितंत्र में सबसे बड़ी संख्या होती है प्राथमिक उत्पादकों की सबसे बड़ी संख्या होती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, वायु एवं जल की क्रिया द्वारा भूमि का हटाव क्या कहलाता है? तो यह अपरदन कहलाता है। मृदा अपरदन रोका जा सकता है वनों को उगाने के द्वारा, तो वनों को उगाने से मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। बाढ़ को रोका जा सकता है नदियों पर बांध बनाकर वह वृक्षारोपण करके बाढ़ को रोका जा सकता है। नेक्स्ट है, मुख्यतः मैनग्रोव वाले ज्वारीय वन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये सुंदरवन डेल्टा में पाए जाते हैं। तो मैनग्रोव वाले ज्वारीय वन सुंदरवन डेल्टा में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, मैनग्रोव वनस्पति का मुख्य घटक कौन सा होता है? तो यह राइजोफोरा होता है।
आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्र के किनारे की वनस्पति क्या कहलाती है? तो यह लवणोद्भिद वनस्पति कहलाती है। तो समुद्र के किनारे जो वनस्पति होती है वो लवणोद्भिद वनस्पति कहलाती है। आगे देखते हैं, न्यूनीकृत पत्तियां और धंसे हुए रंध्र किसके प्रमुख कारण है? तो यह शुष्को उद्भिद के प्रमुख कारण है। नेक्स्ट है, मरुद्भिद में लंबा मूल तंत्र क्यों होता है? क्योंकि गहरे जल स्तरों से जल अवशोषित करने जड़ें गहराई में चली जाती हैं। तो जल जो जल को अवशोषित करने के लिए जड़ें जो होती हैं गहराई में चली जाती हैं। आगे, यदि संसार के सभी पौधे मर जाएं तो किसकी कमी के कारण सभी जंतु मर जाएंगे? ये तो सभी जानते हैं, ऑक्सीजन। चलिए आगे, अधिपादप वैसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहां वर्षा पूरे वर्ष होती है। ठीक है, तो अधिपादप जो होता है वैसे स्थान पे पाए जाते हैं जो जहां वर्षा पूरे वर्ष होती है। नेक्स्ट पे आते हैं, मिर्मेकोफिली एक लाभदायक सहयोजन होता है कुछ पुष्पी पादपों का चींटियों के बीच। तो ये मिर्मेकोफिली जो होता है यह संयोजन होता है, ये कुछ पुष्प पादपों और चींटियों के बीच होता है। संसार का सबसे बड़ा पारितंत्र है कौन सा है? सागर। सबसे बड़ा पारितंत्र सागर होता है। नेक्स्ट है, मृदा अपरदन रोका जा सकता है वन रोपण के द्वारा रोका जा सकता है। जब हम बकरी का मांस खाते हैं तब हम द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं। सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? तो सूर्य से प्राप्त होती है। खाद्य श्रृंखला से क्या अभिप्राय है? इनमें से किसके द्वारा ऊर्जा अंतरण? तो एक जीव से दूसरे में। हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं? एक जलीय पौधे को हाइड्रोफाइट कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा पौधा मरुद्भिद है? तो यह है करील। करील जो होता है एक मरुद्भिद पौधा है। नेक्स्ट है, पर्यावरण के अजय अव्यय का उदाहरण क्या है? यह है वायु। तो पर्यावरण का जो अजय अपव्यय अव्यय होता है वह वायु होता है। नेक्स्ट है, हाइड्रोपोनिक किससे संबंधित है? तो यह मिट्टी के बिना पौधे की वृद्धि से संबंधित है। तो हाइड्रोपोनिक्स वो पौधे होते हैं जो मिट्टी के बिना पौधे की वृद्धि हो जाती है। नेक्स्ट है, सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण कौन है? तो ये हैं हरे पौधे। सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण हरे पौधे द्वारा। पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए भारत में वन क्षेत्र कितने अनुपात में होना चाहिए? तो ये 33.3% होना चाहिए। आगे, मैनग्रोव की खेती के लिए निम्न में से कौन सा क्षेत्र ने प्रसिद्ध है? तो यह है दक्षिणी 24 परगना का सजने खाली जंगल, ये मैनग्रोव खेती के लिए प्रसिद्ध है। चलिए देखते हैं आगे, एपीफाइट्स बहुत अधिक विकसित होते हैं, ऐसे पौधे हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर करते हैं यांत्रिक मदद हेतु। तो एपीफाइट जो होते हैं यांत्रिक मदद हेतु अन्य पौधे पर निर्भर होते हैं। पादपालय एक सुविधा है, नियंत्रित दशाओं में पादपों का उगना संभव हो पाता है। पादपालय में नियंत्रित दशाओं में पादपों का उगना संभव हो जाता है। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कृषि कार्य पर्यावरणीय दृष्टि से उपयुक्त है? तो यह है कार्बनिक कृषि, जो पर्यावरणीय दृष्टि से उपयुक्त होता है। नेक्स्ट है, अधिकांश मरुस्थलीय पादप रात्रि के समय ही पुष्पित होते हैं, क्योंकि मरुस्थलीय कीट रात्रि के समय सक्रिय होते हैं, इसीलिए ये रात्रि के समय पुष्पित होते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, रेगिस्तान में पैदा पै, होने वाले पौधों को क्या कहते हैं? तो इसे जीरोफाइट कहते हैं। पारिस्थितिकी निके की संकल्पना को प्रतिपादित किया था ग्रीनेल्स ने। ओके, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक स्तर पारितंत्र है? वह है महासागर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से तीन आर पर्यावरण के अनुकूल माने जाते हैं? तो ये हैं कम करना, पुनः प्रयोग करना और पुनः चक्रित करना। ठीक है, तो ये मान जाते हैं पर्यावरण के अनुकूल थ्री आर. नेक्स्ट है, सामाजिक वानिकी है क्या है? यह है सहकारी स्वामित्व वाली भूमि पर उपयोगी पौधों को उगाना और उनकी व्यवस्था करना, यह एक सामाजिक वानिकी है। पृथ्वी शिखर सम्मेलन कब हुआ, कहाँ हुआ था? तो यह रियो डी जेनेरो में हुआ था। राष्ट्रीय वानस्पतिक उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह लखनऊ में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? यह देहरादून में स्थित है। पृथ्वी का विशालतम पारिस्थितिकी तंत्र कहाँ है, कौन सा है? तो यह है जलमंडल। निम्न में से कौन कृत्रिम पारितंत्र पारिस्थितिकी तंत्र है? तो धान का खेत जो कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है। नेक्स्ट है, रेड डाटा बुक में किसका विवरण दिया गया है? तो यह संकटापन्न पादप एवं जीव जंतु का। तो रेड बुक डाटा बुक में संकटापन्न पादप और जीव जंतु का विवरण दिया गया है। रेड डाटा बुक उन जातियों के बारे में है जो संकटापन्न है। इनमें से कौन सा जैव विविधता के लिए खतरा है? तो यह है प्राकृतिक आवासों और वनस्पतियों का विनाश तथा झूम खेती। तो ये यह जैव विविधता के लिए खतरा है। चलिए आगे देखते हैं, भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का कौन सा एक प्रमुख कारण है? तो यह है वन उन्मूलन। ओके, नेक्स्ट है, ताल पारिस्थितिकी तंत्र की स्थिरता निर्भर करती है उत्पादकों उत्पादकों और उपभोक्ताओं पर। नेक्स्ट है, प्रकृति के संतुलन को तय करने वाला मुख्य कारक कौन है? यह मानव गतिविधियां होती हैं। हैं। निम्न में से किसे वैश्विक विरासत का वन माना जाता है? तो यह पश्चिम बंगाल में सुंदर वन को माना जाता है। वह वर्णक जो वनस्पति को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाता है? यह है फाइकोसाइनिन। तो फाइकोसाइनिन जो होता है वनस्पति को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाता है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो यह उष्णकटिबंधीय वर्षावन में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। काजीरंगा है जो किसके लिए फेमस है? तो यह गैंडा के लिए फेमस है। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तो इसे जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। चिपको आंदोलन किससे संबंधित, किसके विरुद्ध था? तो वन कटाई के विरुद्ध यह चिपको आंदोलन था। नेक्स्ट है, इको मार्क उन भारतीय उत्पादकों को दिया जाता है जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हों। ओके, चलिए आगे देखते हैं। वातावरण में ग्रीन हाउस गैसों के बढ़ते बाहुल्य के कारण निम्नलिखित प्रभावित हुए हैं, सिवाय ऑक्सीजन निषेचन प्रभाव के, बाकी सब प्रभावित हुए हैं इनमें। ओजोन इतनी सांद्रता पर गंभीर फुफ्फुसीय शोफ उत्पन्न करके मानव स्वास्थ्य को प्रभावित करता है, 9.0 ppm। ओके, नेक्स्ट, विश्व का सबसे अधिक तेजी से बढ़ने वाला जल पादप है, तो यह है जल हाइसिंथ, ये सबसे तेजी से बढ़ने वाला जल पादप है। नेक्स्ट पे आते हैं, निम्न में से किस कार्य से पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ता है? तो यह है लकड़ी काटना। लकड़ी काटने से पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ता है। यदि विश्व के सभी पौधे, सभी पादप मर जाते हैं तो सभी पशु भी इनकी कमी से मर जाएंगे, तो ये क्या है? ऑक्सीजन की कमी से। चलिए नेक्स्ट है, जब पादप विविधता को प्राकृतिक आवास में संचारित किया जाता है तो इस संरक्षण को क्या कहते हैं? इसको स्वस्थाने कहते हैं। नेक्स्ट है, अत्यधिक वन उन्मूलन का सबसे अधिक खतरनाक प्रभाव क्या है? तो यह है मृदा अपरदन। चारण आहार श्रृंखला के आधार तल में जीव होते हैं तो ये उत्पादक होते हैं। पर्यावरणीय आयोजन के साथ मूलतः संबंधित संगठन कौन सा है? तो यह है नीरी। नेक्स्ट है, मैनग्रोव वनों पर वैश्विक तापन का क्या प्रभाव होगा? तो ये मैनग्रोव के विशाल क्षेत्र जलमग्न हो जाएंगे, तो मैंग्रोव वनों पर हो जाएंगे। नेक्स्ट है, भारत में धारणीय विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पाद का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? तो यह है जल, जल जल विद्युत है। धारणीय विकास जिनके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है, यह है प्राकृतिक संसाधन। दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रांति क्षेत्र क्या कहलाता है? यह इकोटोन कहलाता है। नेक्स्ट है, एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? तो इसे पारिस्थितिकीय पदछाप कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं, निम्न में से कौन एक प्रवाल विरंजन का सबसे अधिक प्रभावी कारक है? तो यह है सागरीय जल के समान तापमान में वृद्धि। ओके, निम्न में से कौन से ओजोन रिक्ति कारक हैं? तो ये तीनों ही हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हेलॉन्स और कार्बन टेट्राक्लोराइड। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन से जैव विविधता की दृष्टि से उत्तेजनशील माने जाते हैं? तो ये पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट दोनों माने जाते हैं जैव विविधता की दृष्टि से उत्तेज उत्तेजनशील। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, इकोसिस्टम के संबंध में क्या सत्य है? तो देखते हैं, उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक है। तो ये सत्य है कि उत्पादक जो होता है प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का प्रसिद्ध उदाहरण है? तो यह है लाइकेंस। खाद्य श्रृंखला क्या है? एक जीव से दूसरे जीव का खाद्य का पारण ही खाद्य श्रृंखला है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो ये है जैवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है, यह कथन सही है। निम्न में से कौन सी हरित गैस नहीं है? तो यह है नाइट्रोजन, जो हरित गैस नहीं है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है? तो यह है, यह एक बंद तंत्र होता है, यह गलत है, बाकी सब इसमें सही है। नेक्स्ट देखते हैं, खाद्य श्रृंखला में मानव क्या है? मानव प्राथमिक एवं द्वितीयक उपभोक्ता है। निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं? तो यह है घास, बकरी और मानव। पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह है बेंगलुरु में स्थित। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो यह पाँच जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस किस वर्ष मनाया गया था? तो यह उन्नीस सौ चौहत्तर में मनाया गया था। निम्न में से कौन सा जीव समूह आहार श्रृंखला बनाता है? तो यह है घास, बकरी और मानव। ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर है प्रदूषण। तो चलिए देखते हैं, वायु प्रदूषकों का विश्वसनीय संकेतक क्या होता है? ये है लाइकेंस तथा मॉस। तो ये वायु प्रदूषकों का विश्वसनीय संकेत होता है। नेक्स्ट है, मोटर कार से उत्पन्न प्रदूषक जो मानसिक रोग पैदा करता है वो कौन सा है? तो ये है सीसा, पीबी है जिसे लेड कहते हैं, सीसा कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है, कार्बन मोनोऑक्साइड एक प्रदूषक है क्योंकि यह हीमोग्लोबिन से संयोग करता है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है हीमोग्लोबिन से संयोग करती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्य वायु प्रदूषक होता है, इनमें से कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ मुख्य वायु प्रदूषक है। मुंबई तथा कोलकाता जैसे शहरों में वायु प्रदूषक कौन सा है? प्रमुख वायु प्रदूषक बताना है, तो ये है कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड है। नेक्स्ट आते हैं, कौन सा वायुमंडलीय प्रदूषक नहीं होता है? तो ये C carbon dioxide CO two नहीं होता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडलीय प्रदूषक नहीं होता है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, हरित गृह गैसें कहलाने वाली कौन सी गैसें हैं? तो ये हैं chlorofluorocarbon, C O two, C H four और एन ओ टू, ये सभी हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये सभी हरित गृह गैसें हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी गैस हरित गृह प्रभाव में सर्वाधिक योगदान देती है? तो ये है कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, मेट्रोपॉलिटन नगरों में प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है? तो ये है स्वतः चालित वाहन। तो ये स्वतः चालित वाहन जो होते हैं ये मेट्रोपॉलिटन नगरों में प्रदूषण का प्रमुख स्रोत होते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, निम्न में से कौन सी गैस हीमोग्लोबिन से संयोग कर रक्त में एक विषैला पदार्थ बनाती है? तो ये है कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, सी ओ। नेक्स्ट है, कौन सा निम्न में से जैव निम्नीकरणीय है? तो ये है रबड़, जो जैव निम्नीकरणीय है। निम्न प्रदूषकों में कौन जैव विघटित है? तो यह है वाहित मल। वाहित मल जैव विघटित होता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वायु प्रदूषक के कारण मनुष्य में तंत्रिका तंत्र संबंधी रोग पैदा होता है? तो ये है सीसा। तो तंत्रिका तंत्र संबंधी रोग सीसा से होता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा प्रदूषक मनुष्य में रक्तदाब ब्लड प्रेशर को बढ़ा देता है तथा हृदय संबंधी रोग पैदा करता है? तो यह है कैडमियम। तो कैडमियम जो होता है वो ब्लड प्रेशर को बढ़ा देता है तथा हृदय संबंधी रोग पैदा करता है, ठीक है। नेक्स्ट में है, लोहे की खानों में काम करने वाले मजदूरों में लौह सक्रिय सकितमयता रोग होने का कारण क्या है? तो ये है सिलिका। तो इनको सिलिका के कारण ये रोग होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण मुख्यतः हुआ है, कैसे हुआ है? तो जीवों के श्वसन से वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण हुआ है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ताजमहल को क्षति कौन पहुंचा रहा है? तो यह है मथुरा तेल शोधनशाला से निकले वायु प्रदूषकों से ताजमहल को क्षति पहुंच रही है। ओके, कहा जाता है कि ताजमहल मार्बल कैंसर से ग्रस्त है। यह मार्बल कैंसर क्या है? तो यह अम्लीय वर्षा जो मार्बल का क्षरण करती है। नेक्स्ट है, पृथ्वी के वायुमंडल में उपस्थित ओजोन स्तर क्या काम करता है? तो यह पराबैंगनी किरणों के प्रवेश को कम करता है। तो ओजोन पराबैंगनी किरणों को प्रवेश करने से को कम करता है। नेक्स्ट है, मीना माता महामारी जिसके कारण 1965 में जापान में अनेक लोग मारे गए थे, पानी में इसके प्रदूषण के कारण हुई। तो पानी में पारद के प्रदूषण के कारण लोग ये रोग होता है, मिनी माता रोग, ठीक है, मीना माता, मिनी माता जो भी कहिए। नेक्स्ट है, जल प्रदूषण को मापने हेतु निम्न में से कौन सी जांच की जाती है? तो यह है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। तो जल प्रदूषण को मापने के लिए बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड की जांच की जाती है। डीडीटी क्या होता है? यह एक अजैव अपघटनीय प्रदूषक होता है।
सूर्य से आने वाले हानिकारक पराबैंगनी किरणों से त्वचा का कैंसर होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, यदि जल का प्रदूषण वर्तमान गति से होता रहा तो अंततः क्या होगा? तो अंततः जल पादपों के लिए ऑक्सीजन के अणु अपर्याप्त हो जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, नदियों में जल प्रदूषण की माप की जाती है तो ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से जल प्रदूषण की माप की जाती है। निम्न में से कौन सी गैस प्रदूषित नहीं करती? तो ये है ऑक्सीजन। तो वायु को प्रदूषित नहीं करती है ऑक्सीजन। नेक्स्ट पे आते हैं, प्रकाश रसायन स्मॉग इस आम क्रिया का परिणाम है। तो ये किसके परिणाम है? तो ये सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में N O two O three तथा परऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट की क्रिया का परिणाम होता है। निम्नलिखित में से नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक वाहन प्रदूषण का भाग नहीं है? तो ये है हाइड्रोजन एच टू जो वाहन प्रदूषण का भाग नहीं है। नेक्स्ट है, ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? तो वो है सौर। सौर ऊर्जा से प्रदूषण की समस्या नहीं होती है। निम्न में से अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? तो ये है जेट उड़ान। जेट उड़ान से अधिकतम प्रदूषण ध्वनि प्रदूषण होता है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान कहाँ है? तो ये है नागपुर में। तो राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान नागपुर में है। मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण क्या कहलाते हैं? यह परजैविक कहलाते हैं। ठीक है, मैं वैश्विक तापन के फलस्वरूप क्या हो सकता है? तो इसमें सभी हो सकते हैं, समुद्र तल में वृद्धि, समुद्र तल में वृद्धि, फसल के स्वरूप में परिवर्तन, तटरेखा में परिवर्तन, ये सभी परिणाम देखने को मिल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, वायुमंडल में जिस ओजोन छिद्र का पता लगाया गया है वह कहाँ स्थित है? तो यह अंटार्कटिका के ऊपर स्थित है। तो जो ओजोन छिद्र मिला था यह अंटार्कटिका के ऊपर है। निम्न में से कौन सी गैस वैश्विक उष्णता के लिए उत्तरदायी है? तो यह है कार्बन डाइऑक्साइड। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत क्या अवशोषित करती है? तो यह अल्ट्रावायलेट किरणों को अवशोषित करती है। नेक्स्ट है, तेजाब वर्षा पर्यावरण में निम्न प्रदूषण से होता है। तो किस वजह से होता है? तो ये नाइट्रस ऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड के प्रदूषण से होता है। हरित गृह प्रभाव का क्या अर्थ है? देखते हैं। वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के घनीकरण के कारण वायुमंडल के तापमान का बढ़ना ही हरित गृह प्रभाव कहलाता है। नेक्स्ट है, ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ किया जाता है? तो यह है प्रकाश रासायनिक धुआं। ब्राउन एयर क्या होता है? प्रकाश रासायनिक धुआं होता है। नेक्स्ट है, निम्न से कौन सा जैव निम्नीकरणीय है? तो यह है कागज, जो जैव निम्नीकरणीय है। पराध्वनिक जेट प्रदूषण क्या पैदा करता है? ओ थ्री पतला करके ओ थ्री परत को।
पराध्वनिक जेट प्रदूषण पैदा करता है तो ये ओ थ्री परत को पतला करके। नेक्स्ट पे आते हैं, फ्लाई ऐश वातावरणीय प्रदूषक है जो इसके द्वारा उत्पन्न होता है। किसके द्वारा उत्पन्न होता है फ्लाई ऐश? तो ये थर्मल पावर प्लांट के द्वारा फ्लाई ऐश उत्पन्न होता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा जैव न्यूनीकरण प्रदूषक है? यह है वाहित मल। पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट क्या है? यह एक गौण प्रदूषक है। तो पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट एक गौण प्रदूषक होता है। नेक्स्ट है, सबसे खराब वायु प्रदूषण उत्पन्न करने वाला पदार्थ क्या हो, कौन सा है? तो यह कार्बन डाइऑक्साइड है। इनमें से बाकी सब वायु प्रदूषण करने वाले पदार्थ हैं। इसके द्वारा जल के प्रदूषण को साफ करने में बायोफिल्टर के रूप में पाइला ग्लोबोसा प्रयुक्त किया जाता है। ये कौन सा पदार्थ है? तो ये है कैडमियम। ठीक है, ये कैडमियम है। नेक्स्ट पे आते हैं, वायु प्रदूषण के फलस्वरूप लोगों को फुफ्फुस कैंसर से अधिक मारने वाला रोग है। ये क्या है? वात स्फीति। तो वायु प्रदूषण के फलस्वरूप लोगों को फुफ्फुस कैंसर हो जाता है, जो वात स्फीति मारने वाला रोग कौन सा है? वात स्फीति। नेक्स्ट है, उर्वरक के अत्यधिक प्रयोग से क्या होता है? तो मृदा प्रदूषण, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ये सभी होते हैं उर्वरक के ज़्यादा प्रयोग से। चलिए आगे देखते हैं, पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी कार्य कर रही है? तो यह है ग्रीन पीस। तो ग्रीन पीस पर्यावरण संरक्षण के लिए कार्य कर रही है। नेक्स्ट है, भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक हैं, ये हैं आर्सेनिक। तो भूमिगत को ये, भूमिगत जल को यह दूषित करता है आर्सेनिक। आइए नेक्स्ट देखते हैं, सूची वन और सूची टू को मिलाना है। तो ये है प्रदूषक और प्रभावित अंग। तो एस्बेस्टस धूल से कौन सा प्रभावित, कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ये फेफड़ा होता है। सीसा से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ये मस्तिष्क होता है। पारा से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यह उदर होता है। पारा से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो उदर होता है। और कार्बन मोनोऑक्साइड से रक्त धाराएं प्रभावित होती हैं। नेक्स्ट देखते हैं, भूमिगत जल के प्रवाह के साथ नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषकों को क्या कहते हैं? तो इसे निक्षालक कहते हैं, निक्षालक कहते हैं। नेक्स्ट है, भारत के कुछ भागों में पेयजल में निम्नलिखित में से कौन से प्रदूषक पाए जाते हैं? नीचे दिए हुए कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। तो ये हैं आर्सेनिक और फ्लोराइड। तो भारत के कुछ भागों में पेयजल में निम्नलिखित में से आर्सेनिक और फ्लोराइड पाए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, चलिए नेक्स्ट चैप्टर है ये जंतु विज्ञान की शाखाएं, ठीक है। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो यह है डर्मेटोलॉजी कहा जाता है। मानव त्वचा का अध्ययन डर्मेटोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट है अस्थियों का अध्ययन, तो अस्थियों के अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत इसका अध्ययन किया जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन किसके तहत किया जाता है? तो यह है इम्यूनोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। पैलियोओंटोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? तो ये जीवाश्म का अध्ययन किया जाता है। तो पैलियोओंटोलॉजी के अंतर्गत जीवाश्म का अध्ययन किया जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट है, कीड़ों के अध्ययन को कहते हैं, तो ये एंटोमोलॉजी कहते हैं। कीड़ों या कीटों के अध्ययन को क्या कहते हैं? एंटोमोलॉजी। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, तितलियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ये लैपिडेटेरियोलॉजी कहलाता है। तो तितलियों का अध्ययन लैपिडेटेरियोलॉजी कहलाता है। ओके, मछलियों से संबंधित अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ये इक्थियोलॉजी कहलाता है। मछलियों से संबंधित अध्ययन को इक्थियोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, अनिर्थोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? तो ये पक्षी का अध्ययन होता है अनिर्थोलॉजी में। हिस्टोलॉजी, हिस्टोलॉजी में किससे संबंधित है? तो यह ऊतक से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? तो घाव का अध्ययन कहलाता है ट्रोमेटोलॉजी। घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? ट्रोमेटोलॉजी। नेक्स्ट पे आते हैं, कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो यह ओंकोलॉजी कहलाता है। तो कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन ओंकोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट है, मोलस्का समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है? तो यह कॉन्कोलॉजी कहलाता है। कॉन्कोलॉजी में किसका? मोलस्का समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन करते हैं। ओके, वंशगति के नियमों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो आनुवांशिकी कहते हैं। तो वंशगति के नियमों के अध्ययन को आनुवांशिकी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, मनुष्य के वातावरण को सुधारने के नस्ल को सुधारना। फिर से देख लीजिए, मनुष्य के वातावरण को सुधारने से नस्ल सुधारना क्या कहलाता है? तो ये यूथेनिक्स कहलाता है। ठीक है, ये यूथेनिक्स कहलाता है। मनुष्य के वातावरण को सुधारने से नस्ल सुधारना यूथेनिक्स कहलाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, नालिका विहीन ग्रंथियों का अध्ययन करने वाली जंतु विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? तो ये एंडोक्राइनोलॉजी कहा जाता है, जो नालिका विहीन ग्रंथियों का अध्ययन करने करता है। ओके, नेक्स्ट है, उस विज्ञान को जो आनुवंशिकता के नियमों द्वारा मानव जाति की उन्नति का अध्ययन करता है उसे यूजेनिक्स कहते हैं। ठीक है, इसे यूजेनिक्स कहते हैं। नेक्स्ट है, कीटों से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा एंटोमोलॉजी कहलाती है। नेक्स्ट देखते हैं, मछलियों तथा उनसे संबंधित उद्योगों का अंतर क्या कहलाता है? तो ये इक्थियोलॉजी कह।
नेक्स्ट है जंतु विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जंतु की बाह्य आकृति एवं बाह्य संरचना का अध्ययन किया जाता है वह क्या कहलाता है? तो वो मार्फोलॉजी कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे देखते हैं। जंतु विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत अनुवांशिक लक्षणों तथा उसकी वंशगति का अध्ययन किया जाता है तो ये जेनेटिक्स कहलाता है। नेक्स्ट है जंतु तथा उसके आसपास के वातावरण संबंधी अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ये पारिस्थितिकी कहलाता है। नेक्स्ट है मांसपेशियों का अध्ययन क्या कहते हैं? तो ये मायोलॉजी कहलाता है। तो मांसपेशियों के अध्ययन को मायोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ये डेमोग्राफी कहलाता है। मधुमक्खियों का पालन क्या कहलाता है? तो ये एपीकल्चर कहा जाता है। मधुमक्खियों के पालन को एपीकल्चर कहते हैं। रेशम पालन क्या कहते हैं? तो यह सेरीकल्चर कहते हैं। ऊतकों की रचना के अध्ययन से संबंध विज्ञान क्या कहलाता है? तो यह हिस्टोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट पे आते हैं विज्ञान की शाखा न्यूरोलॉजी से कौन सा अंग का अध्ययन किया जाता है? तो न्यूरोलॉजी में स्नायु तंत्र का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है जेरेंटोलॉजी किस का अध्ययन करता है? तो यह वृद्ध का अध्ययन करता है। जेरेंटोलॉजी वृद्ध का अध्ययन करता है। नेक्स्ट पे आते हैं तो पीडियाट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? तो यह शिशु रोग से संबंधित है। तो पीडियाट्रिक किससे संबंधित है? तो यह शिशु रोग से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट है ओंकोलॉजी किनका अध्ययन करता है? तो यह कैंसर का अध्ययन करता है। जेनेटिक्स में किसका अध्ययन कर किसके अध्ययन किया जाता है? तो आनुवंशिकता एवं गुणसूत्र का अध्ययन किया जाता है। आनुवांशिकी किससे संबंधित है? तो यह आनुवंशिकता से संबंधित है। नेक्स्ट पे आते हैं रक्त में एंटीबॉडी एवं एंटीजन के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो यह सीरोलॉजी कहते हैं। पारिस्थितिकी विज्ञान इकोलॉजी का संबंध किससे है? तो यह शरीर रचना एवं वातावरण से इसका संबंध है। एरिनियोलॉजी किसका अध्ययन करता है? तो यह मकड़ों का अध्ययन करता है। निम्न में से नेक्स्ट पे आते हैं, निम्न में से किस शब्द का अर्थ पालतू कुत्तों का वैज्ञानिक अध्ययन है? तो यह है साइनोलॉजी। तो पालतू कुत्तों का अध्ययन वैज्ञानिक अध्ययन साइनोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट पे है विज्ञान की एक शाखा चिरोपॉडी शरीर के किस भाग से संबंधित है? तो यह पैर से संबंधित है। ठीक है।